हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम यूज़र को फोर्सफुली अपडेट के लिए बोल सकते हैं। अगर हमने कोई नया फीचर ऐड किया है और वो इग्नोर कर रहा है कि हम अपडेट करेंगे ही नहीं, तो उस केस में हम firebase का यूज़ करके हम इस तरीके का अपडेट फीचर बना सकते हैं। हमें कोई प्ले स्टोर का या फिर हमारा जो भी हमारा ऐप स्टोर है उसका कोई भी फीचर यूज नहीं करना, सिर्फ हमें अपने ऐप का करंट वर्जन जानना है। और अगर जब भी हम ऐप को अपडेट करते हैं तो हम firebase में जाके वो वर्जन, नया वर्जन डाल के, है ना, जो भी अपडेट किया वर्जन, वो वर्जन डाल के हम ये मैसेज डायरेक्टली पास कर सकते हैं। और उससे क्या होगा कि हमारे ऐप के अंदर ये डेटा जाएगा फायर स्टोर के ज़रिए और हमें ये डायलॉग दिख जाएगा। इस तरीके से हमें करना है। तो आ, जैसे मैं आपको डेमो दिखाता हूँ, मान लो अभी हमारा यहाँ पे वर्जन 1.3 है, ये 1.3 यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। और हमारे ऐप का वर्जन भी I think हमारा जो ऐप का वर्जन है 1.2 है, ठीक है, इसलिए हमें ये डायलॉग दिख रहा है, ठीक। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे वन जो हमारा ये है 1.3 की जगह पे मैं इसे 1.2 ही कर देता हूँ, मैं इसे अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। और ऐप को जो हमारा ऐप है उसे एक बार मैं क्लोज़ करके हम दोबारा से इसे ऐप को अपने ओपन कर लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे एक टेक्स्ट आएगा ऐप अप टू डेट, क्योंकि हमारे जो वर्जन है ये 1.2 है और हमारा ऐप का वर्जन भी 1.2 है, दोनों सेम है, इसलिए हम कोई भी यूज़र को कोई भी मैसेज नहीं दिखाएंगे या फिर कोई भी डायलॉग नहीं दिखाएंगे कि हाँ भाई ऐप अपडेट कर लो, ठीक है। यहाँ पे देखो आ गया ऐप अप टू डेट, ठीक। अब हम जब जब हम यहाँ से चेंज कर देते हैं, मान लो हमारा ऐप का वर्जन 1.2 है और हम यहाँ पे कर दे रहे हैं 1.3, मतलब नया वर्जन मैंने डाल दिया है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऐप को दोबारा से एक बार बंद करके, ठीक है, और ऐप को दोबारा से स्टार्ट करेंगे तो हमारे पास एक डायलॉग आ जाएगा फर्स्ट स्क्रीन पे ही, जहाँ से हम आगे जा ही नहीं सकते कि भाई ऐप को क्या कर लो, अपडेट कर लो। तो यहाँ पे हमारा जो भी मैसेज आप डाल रहे हो, न्यू फीचर एडेड या फिर बग फिक्सेस या कुछ भी जो भी आप मैसेज डालोगे, और भी बहुत सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। देखो आ गया new app version 1.3 available, new features added, update now. अब अपडेट now button पे क्लिक करोगे तो आप उसमें यूआरएल डाल सकते हो अपने ऐप की और यूज़र को रिडायरेक्ट कर सकते हो जहाँ भी आप चाहो, ठीक है। तो इस तरीके से हम रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं यूज़र को फोर्सफुल अपडेट के लिए। तो इस वीडियो में ये देखने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। तो स्टार्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए करंट वर्जन ऑफ ऐप, है ना, यही चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, एक लाइब्रेरी यूज करने वाले हैं और इस पैकेज के लिए हम चलते हैं क्रोम पे और यहाँ सीधा सा आपको टाइप करना है रिएक्ट नेटिव डिवाइस इन्फो। ये क्या करता है, हमारे ऐप का जो भी करंट वर्जन होता है, जो भी करंट वर्जन हम ऐप का यूज कर रहे होते हैं, ठीक है, वो हमारा ये दे देता है। तो इसे लाइक इजी टू इंस्टॉल है ये, आराम से हमें क्या करना है, यहाँ पे सिर्फ ये ये कॉपी करना है, कॉपी करके हमें पेस्ट कर देना है यहाँ पे, कॉपी करके हमें यहाँ पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद एंटर, जस्ट थोड़ा सा टाइम लेगा इंस्टॉल होने में।
ठीक है, उसके बाद क्या करना है, हमें प्रोजेक्ट को रन कर लेना है। प्रोजेक्ट रन करेंगे तब तक हम इसको देख लेते हैं थोड़ा सा इसकी डिटेल। ठीक है, यहाँ पे देखो इंपोर्ट हमें डिवाइस इन्फो करना है और डिवाइस इन्फो के बाद हम जो भी चीज़ें निकाल सकते हैं, इससे बहुत सारे फंक्शंस होंगे, क्या क्या निकाल सकते हैं। देखो यहाँ पे डिवाइस आईडी, डिवाइस टाइप वगैरह वगैरह। यहाँ पे हमारा I think IP address भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। कहीं हमारा ऐप वर्जन भी होगा, स्टार्टिंग में ही होगा कहीं पे, Android, Android name, build ID, brand, build number वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। इसे आप और भी सारे लाइक रिक्वायरमेंट्स के लिए यूज़ कर सकते हो इसको, है ना। इसमें I think मुझे कहीं यहीं कहीं मिल जाएगा, इसमें लास्ट में कहीं पे होगा, लास्ट में होगा या यहीं कहीं पे होगा। इस सिमुलेटर पता कर सकते हैं कि हम किस पे रन कर रहे हैं, रियल डिवाइस है या नहीं, है ना। गेट वर्जन, ठीक है, ये है हमारा मेथड। और ये यूज कहाँ से होगा, device info dot get version. तो इसे हम ट्राई करते हैं, देखते हैं ऐप रन हुआ या नहीं। ठीक है, ऐप I think run हो गया है, तो इसे एक बार मैं यहाँ पे लॉक इसका ओपन कर लेता हूँ फॉर्म। ठीक है, अब हमारा ऐप रन हो रहा है। ठीक, अब मैं थोड़ा सा इसको कस्टमाइज कर लेते हैं, क्योंकि हमारे यूआई भी तो थोड़ी सी कस्टमाइज होगी ना, ये इसमें तो हम दिखा नहीं सकते ना करंट में। तो हम क्या करने वाले हैं, जो हमारा ऐप इंडेक्स डॉट जे एस और इस पर app dot T S X, ये टी एस एक्स के अंदर बनाया है इन्होंने। ठीक है, तो हमें एक्चुअली क्या चाहिए, हम टाइप स्क्रिप्ट में काम नहीं कर रहे हैं, मैं जे एस एम करूँगा तो मैं इसको थोड़ा सा नाम चेंज करने वाला हूँ इसका। ठीक है, रीनेम, रीनेम में इसको मैं जे एस ही करने वाला हूँ। ठीक, और मैं इसको हटाने वाला हूँ, आर एन एफ ई करके मैंने अपना प्रोजेक्ट बना लिया। ठीक, ओके, थोड़ा सा टाइम लेगा लोड होने में, आ गया। थोड़ा सा टाइम लग रहा पता नहीं क्यों, हो सकता है मेरा सिस्टम स्लो हो या कुछ भी हो, बट अब आ गया फिलहाल। ठीक है, कहाँ गया, ये रहा। ठीक है, तो यहाँ पे ऐप हमें दिख रहा है। ओके, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले थोड़ी सी स्टाइल देके इसको जो हमारा करंट वर्जन आ रहा है ना उसको निकाल के सेंटर में रखते हैं, जिससे हमें पता चलेगा हमारा करंट वर्जन क्या है। तो सेंटर में लाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको जस्टिफाई कंटेंट सेंटर और अलाइन आइटम्स को सेंटर। ठीक है, ये टेक्स्ट हमारा सेंटर में दिख रहा है। अभी मैं क्या करना है, स्टाइल इसको दे देते हैं, फॉन्ट साइज का थोड़ा सा कर लेते हैं बड़ा, तो फॉन्ट साइज थर्टी। ठीक है, यहाँ पे स्ट्रिंग ले लेते हैं और स्ट्रिंग में लिखते हैं करेंट ऐप वर्जन। ठीक, इस तरीके से। अब ये दिख रहा है, ओके। अब हमें इंपोर्ट क्या करना है, इंपोर्ट डिवाइस info device info from React Native device info, ठीक। और अगर मैं यहाँ निकालना है तो प्लस मैंने लगा दिया device info dot get version, ये रहा, ये मेथड है स्ट्रिंग का। तो यहाँ देखो 1.0 समथिंग लिख के आ रहा है, ठीक है। अभी हमने इसको यहाँ चेक किया तो इस तरीके से लिख के आ रहा है करंट वर्जन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम जो भी है वो फायर स्टोर के साथ जो भी करंट वर्जन होगा हमारे ऐप का पहले एक बार, ठीक है, वो हमने भेज देना है, ठीक। या फिर हम क्या करने वाले, जैसे हमारा ऐप का वर्जन वही करंट 1.0 है, हम पहले क्या करते हैं फायर स्टोर को कनेक्ट करते हैं, फिर हम आगे देखते हैं कि हम क्या करेंगे इसमें, क्योंकि इसमें थोड़ा सा हम लॉजिक लगाने वाले हैं, है ना। तो यहाँ पे फायर स्टोर डेटाबेस पे चलते हैं और यहाँ पे हम अपनी एक साइड में खोल लेते हैं आर एन firebase, ठीक है। आर एन firebase की खोलेंगे तो यहाँ पे मैं फायर स्टोर वाला जो डेटाबेस है, क्ला कहाँ गया ये है ना फायर स्टोरेज, ठीक है। इसमें जो भी हमारी पैकेज है इसे इंस्टॉल कर लेते हैं, ये भी कर लेते हैं इंस्टॉल साथ में, फिर इसको रन कर लेंगे। इधर ये इंस्टॉल कर ले रहे हैं और यहाँ चलते हैं फायर स्टोर पर क्रिएट डेटाबेस, ठीक। और इसको स्टार्ट इन टेस्ट मोड कर रहा हूँ मैं, मैंने नेक्स्ट करा, इनेबल करा, इनेबल इनेबल के थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें, तब तक हम क्या करते हैं प्रोजेक्ट को रन कर लेते हैं। इधर ये रन हो रहा है, तब तक इसको हम थोड़ा सा इसके जो भी हमारी रूल्स वगैरह उसको चेंज कर लेते हैं, ओके। तो रूल चेंज करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे हमें अलाउ रीड एंड राइट करना है ना, तो ये हटा के इतना सब, क्योंकि ये कंडीशनल बेस है, मैं इसको करूँगा और यहाँ पे पब्लिश कर दूँगा, ठीक है। पब्लिश हो गया, चलते डेटाबेस पे, ठीक, ओके। और मुझे क्या करना है, यहाँ पे एक कलेक्शन बनाना है, ठीक है। अपने ऐप से ही बना लेते हैं पहले एक बार, ओके। ऐप को रन हो जाने देते हैं। ऐप आई थिंक कोई दिक्कत आई है ऐप के अंदर, ओके। फायर स्टोर की परमिशन, फायर स्टोर की परमिशन बोल रहा है, अच्छा ये भी करना पड़ेगा ना मैं ऐप, ठीक, तो ये भी कर देते हैं।
ठीक है भाई, ये दोनों कर दिए। इसको करते हैं इंस्टॉल और देखते हैं कोई दिक्कत तो नहीं आ रही अब। firebase के सेटअप में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए मैं कभी कभी सोचता हूँ कि इसको टाइम अवॉइड कर लूँ, लाइक बचा लूँ, बट फिर भी कमेंट में लोग बोलेंगे कि यार पूरा सेटअप नहीं बताया। बट मैंने क्या किया, नॉर्मल सेटअप तो कर लिया जो ऐप वगैरह बनाते हैं, बट ये जो हमारा फायर स्टोर का सेटअप है ये मैंने बाद के लिए बचा लिया था, क्योंकि कुछ तो थोड़ा सा हमें दिखाना है ना, सेटअप वगैरह कैसे करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग, नए लोग भी होंगे जो इस वीडियो को देख रहे होंगे। कि थोड़ा सा टाइम लग रहा है। ओके, रन हो जाएगा अब, शायद कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना, क्योंकि मैंने firebase ऐप वाली लाइब्रेरी नहीं डाली थी ना, और मैंने सीधा फायर स्टोर की इंस्टॉल कर ली थी, इस वजह से I think वो एरर दिखा रहा था। ठीक है, देखते हैं ये रन होता है या नहीं, थोड़ा सा और रह गया। तो देखिए क्या करते हैं, यहाँ पे firebase जो हमने बनाया है यहाँ पे एक कलेक्शन बना लेते हैं, मान लो वर्जन्स। ये कॉमन मैसेज है क्योंकि मुझे तो ये सब सबको दिखाना है, ठीक है, फ़िलहाल के लिए। तो ऑटो आईडी स्ट्रिंग फील्ड का नाम रख लेते हैं वर्जन, ठीक है, और वैल्यू मान लो मैं रख लेता हूँ one sorry zero point one point zero, one point zero रख लेता हूँ, मान लो मैं ये रख लेता हूँ, ठीक है। इस तरीके से ये कुछ फील्ड हमें दे लिया। ओके, ये रन हुआ या नहीं हुआ, थोड़ा सा टाइम ले रहा है। ओके, रन हो गया, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, जो हमने firebase जैसे हमने जो भी हमने यहाँ पे डेटा लाया इस कलेक्शन के अंदर, वर्जन्स के अंदर, तो मैं ये करंट वर्जन अगर जो आ रहा है तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, फायर स्टोर का पहले कोड जो है उसे कॉपी करते हैं, रीड डेटा वाला, है ना, वन टाइम रीड के लिए। तो मान लो मुझे क्या करना है, वन टाइम रीड करना है, है ना, कलेक्शंस और गेट, मैं ये वाला यूज कोड लगाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मुझे ये वाला लाइन कॉपी करनी है ना, कर ली मैंने। उसके बाद दूसरी लाइन कॉपी करनी ये, और मैं एक लाइन को यहाँ पे एक यूज इफेक्ट लेता हूँ, यूज इफेक्ट ठीक है, वन टाइम मुझे करना है फ़िलहाल, तो मैं यहाँ पे एक कंडीशन डाल देता हूँ और यहाँ पे एक मेथड बना देता हूँ कॉन्स्ट गेट वर्जन्स। ठीक है, अवेट लगा रखा है तो यहाँ पे असिंक हम ऐड कर देते हैं। ठीक, और ये इस मेथड को कॉल कर देते हैं यहाँ पे, ठीक। और यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ और इसके अंदर यूजर्स पूरा करता हूँ सेव। तो मैं देखता हूँ यहाँ पे मुझे क्या मिलता है। यूजर्स में कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि हमारा जो कलेक्शन है वो वर्जन्स के नाम का है ना ये। ठीक, अब देखते हैं क्या मिलेगा हमें। काम करते हैं यूजर्स डॉट डेटा, क्या मिलेगा, अनडिफाइंड मिल रहा है। डॉक्स, ओके डॉक्स, डॉक्स के अंदर मिल रहा है। ठीक है, मैंने डॉक्स निकाला, इसके अंदर मुझे मिल रहा है क्या, मुझे एक ये इस तरीके का कुछ एक एरे मिल रहा है। ठीक है, उस एरे के अंदर ये है, तो मैं क्या करता हूँ अब डेटा निकालता हूँ, डॉक्स जीरो डेटा, तो मुझे एक्चुअल में ये निकालना है। ठीक है, मुझे ये वर्जन मिल गया। ओके, अब मुझे क्या करना होगा, जो वर्जन हम यहाँ पे चेंज करेंगे, जो वर्जन हम यहाँ डालेंगे और जो हमारे ऐप का करंट वर्जन है वो अगर मैच नहीं होगा तो हमें दिखाना होगा dialog please update our app या फिर we added some new features, इस तरीके से कुछ भी कस्टमाइज है ना। तो यहाँ पे एक्चुअल में हम क्या करेंगे, यहाँ पे अकेला वर्जन नहीं, एक चीज़ और ऐड करने वाले हैं फील्ड, और वो फील्ड रहेगा, इसे कैंसिल करते हैं, M E double A S message, message में हम जैसे डाल लेंगे न्यू फीचर्स एडेड, ये मैंने इस तरीके से डाल दिया। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे इसको दोबारा से सेव करूँ कोड को, तो मुझे कुछ नया मिलेगा, मैसेज भी मिलेगा और मुझे वर्जन मिलेगा। ठीक है, मैसेज को हम चेंज कर सकते हैं अपने यहाँ से पैनल से और वर्जन को भी। ठीक है, तो यहाँ पे अब हम अपने ऐप में फोकस करते हैं। ये एक्चुअल में ऐप का जो यहाँ पे दिख नहीं रहा ना आपको, वो दिक्कत क्या है ना, ये दिक्कत आ रही है हमारे वाइजर में, वाइजर लोड नहीं कर रहा है इस वजह से। ठीक है, वाइजर जो है ना वो लोड नहीं कर रहा है, इस वजह से दिक्कत आ रही है। बट अगर मैं इसको लोड करूँ ऐप को दोबारा से, यहाँ से दिक्कत कुछ आ रही है।
कोई नहीं, तब तक इसको हम थोड़ा सा सेटअप कर लेते हैं। जैसे मान लो हमारा जो भी वर्जन आ रहा है, ये करंट वर्जन हमारा ये हो गया। हम क्या करते हैं, यहाँ पे यूज इफेक्ट ले लिया हमने, यहाँ पे कॉन्स्ट ले लेते हैं और हमारा updated version set updated version, ठीक है। इसमें यूज स्टेट ले लो, यूज स्टेट में पहले वर्जन जो है ना वो मैंने निकाल लिया, पहले मैंने कुछ भी ऐसी स्ट्रिंग ले ली, ठीक है। अपडेटेड वर्जन मुझे सेट करना है तो मैं कैसे सेट करूँगा, यहाँ पे सेट अपडेटेड वर्जन, इसमें क्या होगा, डॉट वर्जन, ठीक है भाई। अब ओके ठीक, ये क्यों नहीं दिख रहा मुझे, एक लगता है इसे एक बार फिर से दोबारा से ओपन करना पड़ेगा। वाइजर, वाइजर कुछ इसमें ही दिक्कत आ रही है, वाइजर में स्क्रीन सही से क्लियरली नहीं दिख रही है। ओके अब दिख रही है, ठीक है। तो आप देख सकते हो करंट ऐप वर्जन 1.0, ठीक। अब अगर मैं मान लो यहाँ पे दिखाता हूँ, ये मैसेज जो है ना, यहीं पे मैं कंडीशन लगा देता हूँ। क्या कंडीशन होगी कि अगर ये जो डिवाइस डॉट गेट वर्जन, ये अरे ट्राई करो इसको, ये अगर device dot get version is not equals to क्या अपडेटेड वर्जन, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, प्लीज अपडेट ऐप, ठीक है। ये पहली स्क्रीन पे ही लगना है बेसिकली, और कहीं नहीं, जब क्योंकि यूज़र लॉग इन साइन अप कुछ कर ही ना पाए। अगर आपने कुछ ऐप बनाया है ना तो पहले ही ये डायलॉग आ जाए, ठीक है, तभी तो हम इसे फोर्सफुली अपडेट बोलेंगे, है ना, अदरवाइज कुछ नहीं, ठीक है। तो मैंने इस तरीके से ले लिया। तो देखो अभी तो बराबर है, क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें यहाँ की, ठीक है, तो अभी यहाँ पे 1.0 ही है, बट मैं अगर इसे अपडेट कर दूँ 2.0 कर दूँ, और मैं इसे अब यहाँ पे चेंज कर दिया मैंने, ठीक है, और यहाँ पे आते हैं ऐप में और मैं इसे सेव करता हूँ दोबारा से, तो अब क्या आ रहा है, प्लीज़ अपडेट ऐप, और इसको अगर मैं चेंज कर दे, अच्छा वन सेकेंड, यहाँ से ही हटाना पड़ेगा ना यार। अगर नॉट इक्वल है तो प्लीज़ अपडेट ऐप, और अगर इक्वल है तो कुछ नहीं, है ना। तो यहाँ पे पहले मैं एक बार वन करके देख रहा हूँ, 1.0, क्योंकि हमारा जो अपडेट वर्जन है वो 1.0 है, ठीक। इसे सेव करूँ तो कुछ नहीं दिख रहा, ठीक है, ठीक। या फिर यहाँ कर, यहाँ पे लिख लो सीधा App up to date, ठीक है। तो अप टू डेट आ रहा है। अब मैं यहाँ से फिर से वर्जन चेंज करता हूँ और वर्जन चेंज करके मैं इसको कर देता हूँ 1.1 और मैंने सेव करा और मैं यहाँ पे चल के एक बार सेव करता हूँ तो ऐप के अंदर प्लीज़ अपडेट ऐप आ रहा है, ठीक है। इस तरीके से अब हम क्या करेंगे, इसमें डायलॉग दिखाएंगे बाकायदा और थोड़ा सा इसको लिसनर वगैरह लगाएंगे इसमें, जिससे हम जैसे ही चेंज करें यहाँ पे तुरंत आ जाए हमारे पास डायलॉग, है ना। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे एक डायलॉग बनाते हैं और यहाँ डायलॉग बनाने के लिए हमें क्या करना है, मॉडल लेना है, ठीक है। मॉडल कहाँ से, रिएक्ट नेटिव मॉडल, ठीक। और रिएक्ट नेटिव मॉडल मैंने ले लिया। इसके अंदर एक व्यू लेंगे हम, इसके अंदर विजुअल ट्रू ले लेते हैं, ये यहाँ ले लिया मैंने। स्टाइल फ्लेक्स वन, पोजीशन एब्सोल्यूट, ठीक है, top zero, background colour R G B A zero comma zero zero comma point five. अभी ऐप दिख भी नहीं रहा है ना, ये जस्टिफाई कंटेंट वंटेंट हटा दो और हमें ये कंडीशन भी हटानी है। मॉडल विजुअल ट्रू के, रुको एक सेकंड, ये दिख नहीं रहा अभी, क्यों नहीं दिख रहा? ओके, मैं क्या, मैं एक काम करते हैं यहाँ पे जो भी हमारी स्क्रीन का साइज़ है, है ना, पहले मैं यहाँ पे एक साइज ले लेता हूँ मैं डिवाइस का, हाइट निकाल ली मैंने, विड्थ निकाल ली, ठीक है, और डायमेंशन डॉट गेट और गेट के अंदर विंडो मैंने ले ली, ठीक है भाई। ये अभी दिख नहीं रहा, हो सकता है कि लोड भी ना हो रहा हो क्योंकि ऐसी दिक्कतें आ बार बार आ रही है मेरी ब्राउज़र में। और दूसरा मेरा क्या एमुलेटर चल नहीं रहा है किसी भी रीजन से, तो डायरेक्टली मैं आपको वहाँ पे दिखा नहीं पा रहा हूँ, ठीक। अब यहाँ पे देखते हैं, अगर मैं इसको थोड़ा सा डार्क करूँगा तो डार्क दिखेगा, इसका मतलब कि हाँ ये अपडेट हो रहा है, ठीक है। तो मान लो मैंने विड्थ को विड्थ दे दी और हाइट को हाइट दे दी मैंने, अब ठीक है, ठीक इस तरीके से।
फाइव करेंगे तो और डार्क दिखेगा, ठीक है। अब ये डायलॉग का बैकग्राउंड हो गया हमारा, ओके। अब मैं क्या करूँगा, इसके अंदर एक व्यू बनाता हूँ और इस व्यू को मैं justify content center align items center रखता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे इस व्यू को मैं बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ वाइट, जिससे हमारा एक विड्थ ले लो नाइन्टी परसेंट, हाइट ले लो फिफ्टी परसेंट और बैकग्राउंड कलर ले लो वाइट। तो आप देख सकते हो ये आ गया, ठीक है। और बॉर्डर रेडियस ट्वेंटी, तो इस तरीके से दिख रहा है। अब मैं सबसे पहले कंटेंट क्या दिखाना है, we new app version is new app version, जो भी हमारा अपडेटेड वर्जन आ रहा होगा वो अवेलेबल। तो यहाँ पे हमें क्या लगाना पड़ेगा, ब्रैकेट, है ना, और इसको कर लेते हैं इसके बीच में, ठीक है। अपडेटेड वर्जन ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। उसके बाद लिख लो क्या, अवेलेबल, जो भी तुमने टेस्ट वहाँ पे डाला होगा वो मैसेज आ जाएगा। और इस टेस्ट को मैं करूँगा, सबसे पहले स्टाइल दे लेते हैं हम थोड़ा सा, align self center, margin top thirty और विथ ओनली नाइन्टी परसेंट, ठीक। एक चीज़ और है, text align center, okay, font size twenty, font weight, okay, ठीक है। तो इस तरीके से न्यू ऐप वर्जन अवेलेबल। उसके बाद जो हम वहाँ से मैसेज भेज रहे हैं वो मैसेज भी हम टाइप कर सकते हैं। हाँ, जैसे कि पहले मैं एक व्यू बना लेता हूँ, थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाएंगे ना, क्योंकि हम खुद का कस्टमाइज ये डायलॉग बना रहे हैं। वैसे क्या है ना, अगर पर्टिकुलर हम अगर हम जैसे आईओएस का यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है कि शायद एप्पल डेवलपर वाले जो अकाउंट है वहाँ से कुछ ऐसा हो ऐप स्टोर से जो हम अपने ऐप के अंदर कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे गूगल प्ले का भी होता है कि वो डायरेक्टली वहाँ से हम लगा सकते हैं, तो उनका खुद का डायलॉग होता है ना परचेज। बट हम यहाँ पे अगर सेम कस्टमाइजेशन खुद का बना रहे हैं तो हमें जितना यार अच्छा बना सकें उतना बनाना है यूआई के हिसाब से। तो यहाँ पे मान लो मैंने विड्थ ले ली पहले एटी परसेंट और पैडिंग ले ली मैंने ट्वेंटी और बैकग्राउंड कलर ये लिया तो मैं यहाँ से थोड़ा सा चेंज कर लूँगा। मैं ग्रीन में, क्योंकि अपडेट की बात कर रहे हैं तो हमें ग्रीन का लाइट वर्जन यूज़ करना है। अरे ये क्या हो गया, ठीक है, align self center margin top 30, okay, border radius 15, तो इस तरीके से दिखेगा। अब इसके बीच में हम टेक्स्ट डाल देते हैं, टेक्स्ट जो भी हमारा मैसेज आया वो, तो मैसेज हमारा क्या है वो, आ, यहाँ पे हम मैसेज भी एक डाल सकते हैं, एक मैसेज के लिए भी ले सकते हैं ना। तो यहाँ पे मैंने const M S G set M S G use state, पहले ब्लैंक सेट कर दिया मैंने यहाँ पे सेट एम एस जी में, आ, यहाँ पे मैंने यूजर्स डॉट डेटा और इस तरीके से डाल लिया, dot M E double S A G, okay. यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ अपना मैसेज न्यू फीचर एडिट। अब आप उसको जैसे भी डालोगे, जिस तरीके से डाल सकते हो डाल सकते हो, ठीक है, ओके। यहाँ पे जो हाइट है उसे हटा देते हैं भाई, और इसको जो भी हमारा ये रहेगा उसके बेस पे हम रखेंगे, ठीक। जो कलर है इसका कलर टेक्स्ट का कलर डालना है भाई, टेक्स्ट का कलर स्टाइल कलर डार्क रखना है, तो ये डार्क कलर हो गया न्यू फीचर एडिट, ओके। उसके बाद हमें यहाँ क्या करना है, एक टचेबल ओपेसिटी देनी है, बटन बनाना एक, और उस बटन को हमें थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाना है। अब आप क्या कर सकते हो ना, देखो दोनों ऑप्शन आपके पास हैं। आप आ, क्या कर सकते हो, आप आप या तो उसे फोर्सफुली अपडेट करवाओ या फिर कैंसिल का बटन दो, आपकी चॉइस है, ठीक है। बट हमने जो मेरा टॉपिक था वो यार फोर्सफुली, क्योंकि बहुत सारे ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग अपडेट करते ही नहीं है ऐप को, इग्नोर करते हैं, जिससे उनके पास नए फीचर्स नहीं पहुंच पाते, और जो भी आपने नई चीज़ें ऐड करी होती है वो लोग वो चलाया यूज़ ही नहीं करते हैं। तो आपका होता है ना, बहुत अलग अलग टाइप के फीचर्स होते हैं, किसी लोगों अलग कुछ कुछ ऐप्स के अंदर फाइनेंशियल होते हैं, कोई आप नई सर्विस डाल रहे हो जो पेड है और लोग देख ही नहीं रहे हैं, ऐप को अपडेट नहीं कर रहे, तो वहाँ पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब दूसरी चीज़, यार मैंने इसे कस्टम ही क्यों बनाया, हम यूज कर सकते थे प्ले स्टोर वगैरह, देखो वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, बट क्या है ना वो एंड्रॉइड और आईओएस दोनों के लिए हमें अलग अलग करना पड़ता, बट इस केस में ये सबके लिए कॉमन है और ये हमारे हाथ में है कि हम कैसा बनाएं, तो इसलिए कस्टम की बात अलग ही होती है ना। तो यहाँ पे इसलिए मैंने कस्टम लगाया, ठीक। तो सबसे पहले एक टेस्ट दे देते हैं, update now, ठीक, background colour green, cool, margin bottom 20, margin top 20, align self center, justify content center, align items center। ये हो गया भाई बटन। इस बटन को थोड़ा सा और बॉर्डर रेडियस 15, ठीक है। इस टेक्स्ट का कलर कर लेते हैं, स्टाइल कलर वाइट, ठीक है, सही है। मतलब फ़िलहाल हम इससे काम चला सकते हैं। ओके, इसे ट्राई करके देखो और काफ़ी यूजफुल होने वाला है ये फीचर। आप इसको बहुत सारे ऐप्स के अंदर यूज़ कर सकते हो, जहाँ पे आप थोड़ा सा अपने जो ऐप अपडेट है उस पर रेस्ट्रिक्शन डाल सकते हो और हर किसी को ऐप अपडेट करना ही पड़ेगा अगर आप नए फीचर्स ऐड कर रहे हो, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।